अग्निवीर भर्ती 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया दोस्तों। अगर आपने हाई स्कूल पास कर रखा है तो इस फॉर्म को फ्रेंड्स ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अगर आपका इंटर क्वालिफाई है, ग्रेजुएशन क्वालिफाई है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी अपने आप में काफ़ी अच्छी वैकेंसी दोस्तों। कुल पदों की बात करेंगे तो 3500 प्लस पदों पे यहाँ पे वैकेंसी निकली है दोस्तों। इसके आवेदन जो है स्टार्ट हो चुके हैं। क्या इसकी लास्ट डेट रहेगी दोस्तों, कितना आपको शुल्क देना पड़ेगा, क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और कब तक आप और कैसे अप्लाई करेंगे दोस्तों, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है दोस्तों। तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में एंड तक, आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी दोस्तों। एज की बात करेंगे तो Indian Airforce Agniveer scheme, जिससे कि आपको पता होगा दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स में 17 से यानी कि साढ़े सत्रह से 21 वर्ष तक यहाँ पे एज को मांगा जाता है, ठीक है। Start Indian air force Agniveer Vayu vacancy 2023 के लिए और 27 जुलाई से ये फॉर्म जो है फिलअप हो रहे हैं, ठीक है दोस्तों, ठीक है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, अगर आपने हाई स्कूल पास कर रखा दोस्तों। आइए जानते हैं आवेदन से जुड़ी संपूर्ण देख सकते हैं। Indian force Agniveer Vayu recruitment 2023 यानी कि भारतीय वायुसेना द्वारा Indian Airforce Agniveer Vayu भर्ती 2023 के लिए Official Notification जारी किया जा चुका है। इंडियन एयरफोर्स द्वारा जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक भर्ती जो है होनी है 3500 पदों के लिए होगी। Indian Airforce Agniveer भर्ती वायु भर्ती 2023 के लिए ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन आपके द्वारा जो है ऑनलाइन लिए जाएंगे, ठीक है। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाह रहे हैं तो उन कैंडिडेट के लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है Indian Airforce Agniveer भर्ती 2023 के लिए आवेदन करना, ठीक है। योग्यता की मैंने ऑलरेडी पहले बता रखा, आपने अगर सिर्फ हाई स्कूल पास कर रखा है आवेदन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आपके लिए आ, बहुत ही अच्छा अवसर है, ठीक है। आवेदन आपको ऑनलाइन के माध्यम से आपको करना होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं आवेदन कब से स्टार्ट होंगे दोस्तों। तो Indian Airforce Agniveer Vayu भर्ती 2023 की ऑनलाइन आवेदन जो फॉर्म है 27 जुलाई से स्टार्ट होंगे दोस्तों। आपने अगर अभी तक आपके सारे डॉक्यूमेंट जो हैं सही नहीं है तो आप जो है अपने डॉक्यूमेंट को बिल्कुल सही कर लीजिएगा अगर इस फॉर्म में अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है। आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात करेंगे तो 17 अगस्त 2023 यहाँ पे आवेदन करने की अंतिम तिथि रखी गई है दोस्तों। बाकी एज क्या रहेगा और क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, शुल्क कितना लगेगा, सारा ए टू जेड आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो के एंड तक। तो Indian Airforce Agniveer Vayu भर्ती 2023 के लिए कैसे आपको आवेदन करना है, चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले एज की। तो ऑलरेडी यहाँ पे देख सकते हैं इंडियन एयरफोर्स नेवी में अगर आप अप्लाई करने जा रहे हैं फॉर्म को तो साढ़े सत्रह वर्ष आपका एज होना चाहिए फॉर्म को फिलअप करने के लिए, ठीक है। अधिकतम आपका इक्कीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। बाकी आप अगर छूट लेना चाहते हैं तो S C S C S C S T के लिए अलग होगा, O B C general category के लिए अलग यहाँ पे छूट मिलेगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। आवेदन करने के लिए कितना यहाँ पे शुल्क देना होगा, कौन सी कास्ट के लिए कितना लगने वाला है, ठीक है। अगर आप सभी श्रेणियों की यहाँ पे देख सकते हैं, कोई भी S C S T O B C general category के लिए नहीं, बल्कि सभी आवेदकों हेतु यहाँ पे जो आवेदन शुल्क लगने वाला है दोस्तों वो दो सौ पचास रुपये ऑल कैटेगरी के लिए यहाँ पे लगने वाला है, ठीक है। तो ये आपका आवेदन फीस रहेगा, ठीक है, दो ढाई सौ रुपये, ठीक है। चलिए क्वालिफिकेशंस की यहाँ पे बात करेंगे। Indian Airforce Agniveer recruitment 2023 में आवेदन करने वाले जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं इस वैकेंसी में, तो आपका क्वालिफिकेशंस हाई स्कूल या इंटर या ग्रेजुएशन पास रखा गया है अलग-अलग वैकेंसी के लिए दोस्तों। अगर आपका सिर्फ हाई स्कूल पास है आप अलग वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ ट्वेल्थ पास है तो अलग वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं, स्नातक पास है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं इस वैकेंसी में, ठीक है। चलिए बात करेंगे अब सिलेक्शन प्रोसेस की, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, कैसे आपको यहाँ पे जो है रिक्रूटमेंट होगा दोस्तों। तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर सी एस एस बी होगा, फिर आपका एबिलिटी टेस्ट होगा, फर्स्ट और सेकंड फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा और मेजरमेंट टेस्ट होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस होंगे। इन सभी चरणों को क्वालिफाई करना होगा और लास्ट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशंस जो होता है वो होगा दोस्तों। फिर आपका सिलेक्शन जो है कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि चयन प्रक्रिया आपका कंप्लीट हो जाएगा और आपका रिक्रूटमेंट हो जाएगा इस वैकेंसी के लिए, ठीक है। कैसे आपको अप्लाई करना दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है कैसे आपको अप्लाई करना है। 27 जुलाई से इस फॉर्म में आप अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे दोस्तों, लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो Indian Airforce Agniveer Vayu भर्ती 2023 में ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो कैसे आपको करना है, देखिए दोस्तों वीडियो के लिंक में आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशंस का मिल जाएगा और ऑफिशियल वेबसाइट का मिल जाएगा। तो, तो कोई दिक्कत आपको अप्लाई करने की नहीं है दोस्तों, ठीक है। आपको डायरेक्ट लिंक दिया जा रहा है और उसको आप ओपन करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बस आपको एक बात ध्यान रखना है, आपको सारे डॉक्यूमेंट आपके कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस था और कैसे आपको अप्लाई करना दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशंस समझ में आ चुकी होगी दोस्तों। लिंक आपको सारे मिल जाएंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चाहे तो आप यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सारी इन्फॉर्मेशन और जानकारी अच्छी लगी होगी दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों, और फिर चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके और फिर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको सारे गवर्नमेंट के अपडेट मिलते रहेंगे जॉब से रिलेटेड। तब तक के लिए थैंक यू।